हेलो एवरीवन, तो आज के सेशन में जो हम बात करने जा रहे हैं वो है थोड़ी सी हमारी वोकैब। जैसे कि पहले हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि वोकैब हमारे पार्ट के लिए, एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ख़ास करके लिए English के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही। English की भी ना बात करूं तो मैं अपनी डेली यूज़ में भी बोलूँ एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो उसके अलावा भी वोकैब हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है। हम कोशिश करेंगे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा वोकैब इस सेशन में कवर कर पाएँ और टारगेट ये रहेगा कि आप वोकैब साथ के साथ याद भी करते रहें, है ना। तो जो लोग यहाँ पे ऑफलाइन माध्यम से बैठे हुए हैं वो क्या काम करेंगे, साथ के साथ मेरे याद करेंगे, और जो ऑनलाइन से जुड़े हुए हैं वो क्या काम करेंगे, बिल्कुल इसको बार बार देख सकते हैं। उनके लिए तो थोड़ा फ़ायदा रहता है क्योंकि वो एक चीज़ को बार बार यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं। इवन आप, हाँ एक चीज़ और मैं कहूँगा, इवन वोकैब को मेरे साथ साथ पढ़िएगा, ठीक है। तो जैसे आप साथ साथ पढ़ते रहेंगे तो आपको थोड़े शब्द मिलते रहेंगे और उन्हें याद करते रहेंगे आप, तो आपको इंटरेस्ट आएगा वोकैब के अंदर। नहीं तो वोकैब आपको अधिकतर बोरिंग लगती है। आपके लिए काम पहले ही दे देता हूँ मैं कि जितनी भी ये वोकैब है आपको ये मिल तो जाएगी, आप इसे साथ के साथ नोट भी करेंगे अगर आपका मन में है तो, नहीं तो पीडीएफ मिलेगी बाद में अपनी नोटबुक में लिखेंगे ज़रूर, क्योंकि एक बार लिखनी ज़रूरी होती है वोकैब। इसके बाद आप क्या काम करेंगे, इनके ऊपर कोशिश कीजिएगा कि एक एक सेंटेंस आप बना सकें। तो आप लाइन छोड़िएगा इस तरीके से कि आपने जो वोकैब पढ़ी, मान लो जैसे हमने पहला शब्द पढ़ा एब्रीवेट, तो आप क्या काम कीजिएगा, इसको इसके ऊपर एक सेंटेंस ज़रूर बनाइएगा क्योंकि आपके लिए ज़रूरी है ये चीज़ें, है ना। तो सेशन में देरी ना करते हुए शुरू करते हैं, और बहुत सारे लोग बहुत बेसब्री से इंतज़ार भी कर रहे हैं कि भाई कुछ तो नया हो, है ना। तो कुछ नया नहीं है, बस वोकैब है, शब्दावली है, और बिना शब्दावली के एक भाषा कंप्लीट नहीं हो सकती, क्योंकि हम धीरे धीरे करके ग्रामर करते चले जाएंगे, हमारे पास शब्द नहीं होंगे तो ग्रामर पूरी अच्छी तरीके से उसमें भी मज़ा नहीं आएगा आपको, ठीक है। तो पहला शब्द है आपका कौन सा, एब्रीवेट। कौन सा है, एब्रीवेट। एब्रीवेट का मतलब क्या होता है, देख लो क्या लिखा हुआ है, शॉर्टन। एब्रीवेट का मतलब, हाँ सर हिंदी में मतलब बताओ ना, हिंदी में तो मतलब है ही, लेकिन अगर आप English का मतलब English में याद करेंगे तो आपको बहुत आसानी होगी। अब ये क्या कारण है भाई, English का मतलब English में याद करें। देखो शॉर्टन आपको पता है, छोटा, शॉर्ट माने छोटा, यानी कि शॉर्टन का मतलब हो गया छोटा करना, एक तरीके से संक्षिप्त करना, आप इस तरीके से बोल सकते हो। जिसका मतलब ना पता हो उसका हिंदी में आप मतलब देखिएगा, अगर बिल्कुल ही नहीं पता तो आपको फिर तो तीनों ही देखने पड़ेंगे, ठीक है ना। इसके अलावा ज़रा देखो कि इससे फ़ायदा क्या होगा, एक शब्द के दो चीज़ आपको याद हो जाएंगी, यानी कि एक शब्द के एंटोनियम सिनोनियम्स जो होते हैं वो सब आपको यहीं पे याद हो जाएंगे, ठीक है। आपको ये बात यहाँ पे करनी, ठीक है। तो पहला क्या हुआ तुम्हारा, एब्रीवेट। एब्रीवेट का मतलब क्या है, शॉर्टन। शॉर्टन का मतलब क्या हो गया, संक्षिप्त करना, ठीक है। इतनी चीज़ क्लियर हो गई। चलो नेक्स्ट जो वर्ड है, नेक्स्ट वर्ड क्या है आपका, एब्डिकेट, क्या शब्द है आपका? एब्डिकेट। एब्डिकेट का मतलब क्या होगा? पढ़ लो आराम से यार, कोई जल्दीबाजी थोड़ी है। ये क्या है? A B A N D O N, यही तो लिख रहा है अबंडन। अबंडन का मतलब क्या है? त्यागना, ठीक है। तो आपको बस इस तरीके से वोकैब करनी है और हम धीरे धीरे करके अपनी स्पीड भी बढ़ाएंगे इसमें, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा। नेक्स्ट है तुम्हारा कौन सा वर्ड, देखो जरा बड़े प्यार से देखते रहो भैया, पढ़ो, बिना पढ़े ना होने का काम। A B E T T O R, A B एबे टॉर, है ना, ऐसे तरीके से पढ़ना है। तो ये क्या है तुम्हारा? A double C O, echo. देखो पढ़ना सीखो पहले चीज़ों को, फिर उसके बाद फ्लो में आ जाएगा एकॉम्प्लाइज, ठीक है ना। तो हो गया, ठीक। इसका मतलब क्या है?
अपराध
अपराध में सहयोगी, यानी कि कोई ऐसा जो अपराध में सहयोगी हो। अपराध यानी कि जैसे कि किसी ने कुछ कर्म कांड कर दिया है ना, तो उसमें तुम्हारा साथ देने वाला, that is called as, ठीक है ना, क्या कहोगे उसको? अबर्टर, ठीक। चलो अब आगे आ जाओ। नेक्स्ट है एबिलिटी। एबिलिटी का तो आपको पता है क्या होगा, कैपेसिटी। कैपेसिटी का मतलब क्या होगा? योग्यता, है ना, कैपेसिटी, एबिलिटी और ये। नेक्स्ट आया तुम्हारा ablaze, A B L A Z E, ablaze. तो एब्लेज का क्या होगा? हाँ जी, एब्लेज का क्या है? फ्यूरियस। अरे पिक्चर नहीं देखी, फास्ट एंड फ्यूरियस। तो फ्यूरियस का मतलब अब आपको समझ में आएगा क्या है, जलता हुआ उत्तेजित, ठीक है ना, जलता हुआ और उत्तेजित। यहाँ पे क्या है नेक्स्ट है आपका ए बी, एब बोलोगे एबोल्यूशन। एबोल्यूशन का मतलब क्या हुआ? वॉशिंग। वॉशिंग का मतलब क्या है? स्नान। एक चीज़ यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, आपका एक शब्द है बाथ और एक शब्द है एवोल्यूशन। जब शुद्धिकरण के लिए हम स्नान करते हैं तो एवोल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना। शुद्धिकरण वैसे स्नान के लिए भी आप नॉर्मली कर सकते हो, लेकिन ज़्यादातर जो ये इस्तेमाल किया जाएगा वहाँ शुद्धिकरण के लिए, ठीक है। जैसे हम ज़्यादातर बोलते हैं कि गंगा में जाओ आपका शुद्धिकरण हो जाएगा, ठीक है। तो वही चीज़ आपको समझनी है कि ये वाला जो इस्तेमाल किया जाएगा वो किसके लिए किया जाएगा, जब है ना वॉशिंग के लिए, बस स्नान करना है आपको, ठीक है। अब ये देखो एबनिगेशन, एबनिगेशन का मतलब क्या है? Denial, D E N I L, denial. Denial का मतलब डिनाई, याद होगा डिनाई, डिनाई का मतलब ना, ठीक है ना, ना मतलब मना कर रहा है, ठीक है। तो इस, इसका मतलब क्या है? अस्वीकार, यानी कि अस्वीकार करना, ठीक है। नेक्स्ट आया तुम्हारा एबनॉर्मल। एबनॉर्मल का तो हम नॉर्मल बोलते रहते हैं, नॉर्मल है यानी कि सामान्य है। और जब चीज़ें एबनॉर्मल होती हैं तो सामान्य के सामने क्या हो गया? ए, ए आ गया यानी कि असामान्य, और ये क्या हो गया? अननेचुरल, ठीक है। तो अभी तक कौन कौन से देखे? पहला कौन सा था तुम्हारा? एब्रीवेट, एब्डिकेट, अबर्टर। नेक्स्ट क्या है? एबिलिटी, एब्लेज, नेक्स्ट एबोल्यूशन, उसके बाद एबनिगेशन, एबनिगेशन के बाद एबनॉर्मल। नेक्स्ट आया आपका कौन सा? एबोर्ड, एबोर्ड, ठीक है ना। एबोर्ड का मतलब क्या होता है? घर, घर यानी कि ड्वेलिंग, ठीक है ना, याद रखेंगे। नेक्स्ट आया, पढ़ो, ए बी एब हो गया, ओ एबो, फिर लीशन, एबोलिशन, ये आ गया आपका। एबोलिशन का मतलब क्या है? कैंसिलेशन, ठीक है ना। एबोलिशन यानी कि कैंसिलेशन, यानी कि उन्मूल, ठीक है, ये चीज़ है। चलें आगे बढ़े, तो हमारे अब तक कितने हो गए? टेन, और टेन के टेन आपको यहाँ पे क्लियर हो जाने चाहिए, दस हमारे हो चुके हैं। नेक्स्ट है आपका क्या? अबाउट। अबाउट क्या है आपका? एंड। अबाउट का मतलब क्या हो गया? एंड। एंड यानी कि बंद करना, ठीक है ना। आप कोई भी चीज़ यहाँ पे, किसी भी चीज़ को अगर आप शुरू करके बंद कर रहे हो तो वहाँ पे ई एन डी एंड का भी यूज़ करते हो, और यहाँ पे क्या यूज़ कर सकते हो? अबाउट का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गए, यहाँ तक समझ में आया। अब आगे की बात आया तुम्हारा कौन सा? अबॉर्टिव। यह है अबॉर्ट और यह है देखो अबॉर्टिव। अबॉर्टिव आते ही देखो कुछ कुछ शब्द मिलते जुलते हैं, लेकिन मतलब यहाँ पे बहुत ज़्यादा बदलता जा रहा है। यानी कि क्या हुआ? अनसक्सेसफुल, यानी कि निष्फल, ठीक है, अनसक्सेसफुल यानी कि निष्फल आपका ये हो गया। नेक्स्ट की बात करते हैं, चलो जरा आगे की बात। नेक्स्ट है देखो इस पर ये डार्कन हो रहा है, तो डार्कन का मतलब ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। क्यों इंपॉर्टेंट है जरा देखो, ये ऑलरेडी SSC के एग्जाम में आपका कितनी बार पूछा गया या और एग्जाम्स में दो बार यानी कि रिपीटेशन इसका देखा गया है, तो इंपॉर्टेंट है आपका। तो क्या है? एब्रोगेट। एब्रोगेट का मतलब क्या है? रिपेल या एबॉलिश। एबॉलिश से मिलता हुआ शब्द एक और पढ़ा था हमने, एबोल्यूशन। जरा देखना, एबोल्यूशन का मतलब क्या है यहाँ पे? स्नान करना, वॉशिंग। और एबॉलिश का मतलब क्या होगा यहाँ पे? बिल्कुल रद्द कर दे, समझ में आया ना, खत्म करना, रद्द करना, ये सारी चीज़ें एबॉलिश। देखो रद्द करने में और ख़त्म करने में अंतर होता है। एंड करना किसी चीज़ का, जैसे पिक्चर बीच में आ रही है तो वहाँ पे जैसे हमने सेमिनार किया वो रद्द कर दिया गया, ख़त्म नहीं हुआ है। ख़त्म होने का मतलब कोई चीज़ स्टार्ट हुई है और पूरी हो गई है, that is called as ख़त्म करना, ठीक है ना। तो यहाँ तक समझ में आया, ठीक। तो हिंदी में भी आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा चीज़ें, तभी आपकी चीज़ क्लियर होगी। नेक्स्ट क्या है आपका, जरा देखो ए बी एफ, फिर देखोगे आर यू पी रप्टली, तो क्या बना तुम्हारा? एबरप्टली, ठीक है ना। ऐसे करके पढ़ो। फिर ये क्या है तुम्हारा? सडनली। सडनली का मतलब एकाएक या अचानक से बोल देते हैं हम लोग, ठीक। नेक्स्ट है तुम्हारा क्या? एब्सोल्युटली। एब्सोल्युटली का मतलब बिल्कुल, और ये क्या है? डेफिनेटली। नेक्स्ट A B S O R, A B ab, S O R sor, और ये क्या है आगे? बिंग, एब्सॉर्बिंग। एब्सॉर्बिंग का मतलब दिलचस्प, दिलचस्प। अब भाई ये तो शब्द बहुत है। एनग्रॉसिंग, ई एन एन पढ़ेंगे, ठीक है ना, और ये क्या हो गया आपका? ग्रॉसिंग, ठीक है। इतनी चीज़ समझ में आ गई। तो हमारे ऑल ओवर कितने वर्ड्स हो गए? सिक्सटीन। सिक्सटीन वर्ड्स पे आपको कमांड कैसे करनी है, अभी आप इनके सेंटेंस बना के लेके आएंगे। फिर इसके बाद में देखो, चाहूँ तो मैं भी ये चीज़ कर सकता हूँ, लेकिन आप करेंगे फिर उसके बाद हम करेंगे, तब जाके आपको चीज़ें और अच्छे से याद हो जाएंगी, रिटेन रख पाओगे कि हाँ भाई ये चीज़ ऐसे करके करेंगे तो हमें जल्दी और देर तक याद भी रहेगा, ठीक है। क्योंकि जब तक आप इनका इस्तेमाल नहीं सीखोगे, मैं यहाँ से शब्द बता दूँ आपने मेहनत नहीं करी तो वहाँ पे बात नहीं बनने वाली। तो जितनी मेहनत मुझे करनी है उतनी मेहनत आपको करनी है, तब जाके English पे कमांड अच्छी हो पाएगी आपकी। तो ऑल ओवर अभी तक कितने हो गए? सिक्सटीन हो चुके हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं, ज़रा देखो। नेक्स्ट वर्ड है आपका एब्यूज़। कौन सा है? एब्यूज़।
गाली।
एब्यूज़ का तो पता है यार, गाली, ठीक है ना। इसी में एब्यूजिंग कर दें, ठीक है ना, तो ये क्या होगा? गाली दे रहा है, ठीक है ना। एब्यूज़ का मतलब गाली देना भी होता है। एक चीज़ और यहाँ पे थोड़ा सा रखना एब्यूज़ के बारे में, अगर हम किसी चीज़ का मिसयूज़ भी कर रहे हैं तो उस चीज़ को भी क्या बोल सकते हैं हम? एब्यूज़, ध्यान रखना, ठीक है ना। ठीक, तो इतनी चीज़ समझना, एब्यूज़ का मतलब अगर हम क-, वहाँ पे यूज़ किया जाता है वाकई में, जहाँ पे हम किसी चीज़ का मिसयूज़ करते हैं, किसी चीज़ को हार्म करते हैं, तो भी क्या यूज़ करते हैं हम? एब्यूज़। तो ये आ गया स्कॉर्न और हार्म, ठीक, ये भी डार्कन हो रहा है, तो डार्कन का मतलब ये भी इंपॉर्टेंट है आपका। नेक्स्ट आ गया एब्समल, ठीक है, ये क्या है आपका? बॉटमलेस। बॉटमलेस का मतलब क्या हो गया? बहुत खराब और बेबुनियादी, ठीक है ना, बेबुनियादी या बेबुनियाद, है ना, बोलते हैं ना बेबुनियाद की बात कर रहा है। बेबुनियाद का मतलब क्या बोलता है? बिना फिजूल की बोलते हैं हम लोग, ठीक है ना, या फिर बिना सिर पैर की बात कर रहा है। बिना सिर पैर की मतलब उसका कोई बॉटम नहीं है, है ना। बोलते हैं ऐसे कि नींव के बिना घर कैसे बनाओगे, तो वही वाला हिसाब है कि बिना सिर पैर की बात करने का मतलब है कुछ भी फेंके जा रहा है, है ना। तो वही चीज़ आपको समझना क्लियर है। नेक्स्ट आ जाओ भाई, ये तो सर तगड़ा सा लग रहा है, इसे देखो क्या है, एसेसरीज है ना, कंप्यूटर में देखते हो ना, आ जाता है कंप्यूटर में लिखा हुआ एसेसरीज, फ़ोन में लिखा आता है एसेसरीज, ठीक है ना।
हाँ जी।
एसेसरीज का मतलब क्या चीज़ होती है, यानी कि इसके साथ में अटैचमेंट, यानी कि इसके साथ में कुछ सहयोग करे, तो ये चीज़ आ जाएगा तुम्हारा अटैचमेंट्स, या फिर क्या है, सहायक सामग्री, है ना।
अटैचमेंट होता है। साथ।
जैसे मैं यहाँ पे डॉक्टर के साथ में क्या आती है, एसेसरीज आ जाती हैं कुछ, ठीक है। टीचर्स के साथ में अब एसेसरीज हो गई हैं, तो हेल्प करने के लिए सहयोगी हो गया, ठीक है ना, तो सहयोगी सामग्री, तो समझाने के लिए इस तरीके से आप बोल सकते हो। नेक्स्ट आया क्या तुम्हारा, एक्लेम।
एक्लेम।
एक्लेम, एस्क्लेम नहीं है, एक्लेम।
एक्लेम।
एक्लेम का मतलब क्या होगा, प्रेज। प्रेज का मतलब होता है प्रशंसा कर, तारीफ करना, बहुत ज़्यादा प्रशंसा करना, ये चीज़ हो गई।
करना।
राजा महाराजाओं के दौर में ये चीज़ इस्तेमाल करी जाती थी, राजा की तारीफ़ करी, सौ सिक्के हटे और जेब में रख के चल दिए, ठीक है। तो वही वाला हिसाब आपका ये हो गया। नेक्स्ट है आपका क्या, अकाउंटेबल। अकाउंटेबल का मतलब क्या है? आंसरेबल, यानी कि आंसरेबल यानी कि जवाबदेह, ठीक है ना। अकाउंटेबल, आंसरेबल, जवाबदेह। नेक्स्ट है अकाउंटमेंट। हो भाई, मेंट लगाते ही सारी चीज़ बदल गई। इक्विपमेंट, देखो जरा कितना अंतर आया, अकाउंटेबल अलग है, अकाउंटमेंट अलग है, और इसका मतलब क्या है आपका?
इक्विपमेंट
इक्विपमेंट यानी कि उपकरण, बोलते हैं ना आप अपने इक्विपमेंट साथ लेके आइएगा, है ना। यहाँ पे भी जब हम केमिस्ट्री लैब में जाते हैं तो वहाँ पे हम बोलते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो ये आपका ही हो गया। नेक्स्ट है आपका एक्योर, ठीक है ना। ये क्या है आपका? एक्यूमुलेट और करेक्ट, कलेक्ट, करेक्ट नहीं है कलेक्ट। कलेक्ट का मतलब क्या होता है? इकट्ठा करना, खट्टा करना नहीं है, इकट्ठा करना, यानी कि कलेक्ट करना, कलेक्शन है, ठीक। नेक्स्ट क्या आ गया आपका? एक्यूरेट, बोलते बिल्कुल एक्यूरेट आंसर है आप सभी का, ये तो बहुत ज़्यादा तरीके से हम इस्तेमाल करते हैं, यानी कि करेक्ट, एग्जैक्ट और प्रिसाइज। प्रिसाइज और यानी कि हम बोल सकते हैं इसको शुद्ध, या फिर आप बोल सकते हो बिल्कुल सही, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका एक्यूरेटली। एक्यूरेटली का मतलब बिल्कुल शुद्धता से और करेक्टली। नेक्स्ट आपका आया क्या? एक्यूज्ड। एक्यूज्ड, अरे पिक्चर विक्चर में देखा है आपने बहुत ज़्यादातर, है ना, एक्यूज्ड को लेके आइए, ठीक है, ऐसा सुना है ना, नहीं सुना? ज़्यादातर जज वगैरह यहाँ पे यूज़ करते हैं और इसके अलावा और जगह भी यूज़ करते हैं, है ना। एक्यूज्ड, एक्यूज का मतलब इंडिक्टेड, ठीक है, इसका मतलब क्या है? अभियुक्त, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका आर्कीव बोलते हैं इसको, अचीव, ठीक है, सॉरी ये तो अचीव ही है, हाँ, गलत हो गया, मैंने सोचा आर्कीव में, मैंने आर पे कहाँ आ गया अभी अब। तो ये है आपका अचीव। अचीव का मतलब क्या होता है? I achieve this. Achieve का हम यूज़ करते हैं ज़्यादातर पाने के लिए, ठीक है ना, ठीक। अब इसमें जैसे बहुत सारे क्या होता है, ट्रिक बना देते हैं इसके अंदर, जैसे ए चीज़, तो चीज़ क्या होती है, मिलती है हमें, तो ऐसे करके हम ट्रिक चाहें तो ट्रिक बना लेते हैं, तो बट वो चीज़ें थोड़ा सा कारगर मुझे अच्छी नहीं लगती हैं, नीड होगी तो हम ट्रिक बना लेंगे, ठीक है। तो ये क्या हुआ तो आपका अचीव। अचीव का मतलब क्या है? पाना, यानी कि अकॉम्प्लिश, सक्सीड, ये हो गया। एक्नॉलेजमेंट बहुत अच्छा शब्द है, आप ज़्यादातर जब फाइल जमा करते हैं, है ना, तो इस जगह पे आपको ये इस्तेमाल किया जाता है, कौन सा? एक्नॉलेजमेंट। एक्नॉलेजमेंट का मतलब क्या होता है? कंफर्मेशन, है ना। टीचर्स बोलते हैं कि भाई एक्नॉलेजमेंट लिखिएगा, आप जब बुक लेके जाते हैं तो वहाँ पे भी एक्नॉलेजमेंट लिखा रहता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है? अभी स्वीकृति, ठीक है, अभी स्वीकृति। नेक्स्ट आया आपका क्या?
ओ भाई यूँ कहेंगे मिटा तो पहले ही दिया अंडरलाइन करके, हमसे कह रहे हैं पढ़ लो। देखो क्या है, एक्वेंट, ठीक है, इसका मतलब क्या है, इंट्रोड्यूस और फैमिलाइज, ठीक है ना। नेक्स्ट इसका मतलब क्या होगा, बिल्कुल मैं बता रहा हूँ, परिचय करना। फैमिली, देखो हम बोलते हैं फैमिलियर शब्द इस्तेमाल किया जाता है फैमिलियर, कि आप यहाँ पे बैठ जाओ, फैमिलियर हो जाओ एक दूसरे से, यानी कि एक दूसरे में घुल मिल जाओ।
अच्छा।
और घुलेंगे मिलेंगे कब, जब आपस में एक दूसरे को जानेंगे। जानेंगे कब, जब आप एक दूसरे का इंट्रोडक्शन करेंगे और आगे चीज़ें करेंगे। तो यही चीज़ आ गई आपका, इसका मतलब क्या है, परिचय करना। नेक्स्ट आ जाओ। अच्छा पहले एक लास्ट ये वाला करेंगे, फिर उसके बाद एक बारी फिर से देखेंगे कि हमने अभी तक कितने कितने कर लिए हैं। नेक्स्ट पढ़ने की कोशिश करो। एक्यूज, बिल्कुल सही है, सेंट, एक्यूसेंट, ठीक है।
एक्यूसेंट
नेक्स्ट ये क्या है, tractable, T R A C T tract और फिर एबल, ट्रैक्टेबल। ये क्या है, बात मानने वाला। जैसे आप सभी अपने टीचर्स की बात मान जाते हो, ऐसे ही ये सारी चीज़ें। इतना हुआ, यहाँ तक क्लियर हुआ। तो ज़रा देखो एक बारी, कहाँ से, 16 से शायद नहीं, हमने लास्ट टाइम पे एवोल्यूशन तक किया था, 10 तक, तो नेक्स्ट 10 करेंगे फिर एक बार फिर से अगर करेंगे। नेक्स्ट क्या किया था, अबॉर्ट, अबॉर्ट, अबॉर्टिव, ठीक है ना। अबॉर्ट का मतलब देखो, अबॉर्टिव का मतलब देखो, एब्रोगेट। नेक्स्ट शब्द क्या है आपका, एब्रोगेट। फिर उसके बाद क्या है, एब्रप्टली, फिर उसके बाद एब्सोल्युटली, फिर उसके बाद एब्सॉर्बिंग, फिर उसके बाद एब्यूज, एब्सिमल, फिर उसके बाद ठीक है ना एसेसरीज, और फिर उसके बाद एक्लेम, एक्लेम के बाद अकाउंटेबल, और फिर अकाउंटमेंट, और फिर एक्रोज, और फिर उसके बाद एक्यूरेट, और लास्ट, और अभी लास्ट अभी तो 25 और।
Acceleration accountable accurate
नेक्स्ट क्या है,
accurately
एक्यूरेटली, एक्यूज्ड, अचीव, एक्नॉलेजमेंट, और फिर उसके बाद क्या आया, एक्यूटमेंट, और फिर एक्यूसेंट, ठीक है ना।
achieve
तो आपके ये सारे शब्द अब तक हो चुके हैं। तो कितने सारे शब्द हमने हंसी हंसी खेलते खेलते 10-15 मिनट में यूं ही कर लिए। तो आपके लिए सबसे सही तरीका, आप कितनी भी ट्रिक कर लो, कुछ भी कर लो, पर बेटर यही रहेगा कि इन शब्दों पे वर्किंग करना शुरू करें। बिना वर्किंग करे मामला नहीं आने वाला समझ में, ठीक है ना। तो नेक्स्ट वर्ड की ओर चलते हैं, समझना जरा। चलें आगे बढ़े, पक्का जरा देखो। तो नेक्स्ट कौन सा है आपका, एक्टिव। एक्टिव का मतलब क्या होता है, बिजी, ठीक है ना। बायो के अंदर एक्टिव शब्द का इस्तेमाल अलग तरीके से किया जाता है। इसके आगे हम ट्रांसपोर्ट लगा देते हैं। तो एक्टिव ट्रांसपोर्ट यानी कि ऐसा ट्रांसपोर्ट जहाँ पे एनर्जी खर्च करी जाती हो, तो हम उसको एक्टिव ट्रांसपोर्ट कह देते हैं। तो ऐसा नहीं है कि एक शब्द एक तरीके से इस्तेमाल किया जाए, लेकिन जो ज़्यादातर मतलब आता है निकल के वो यही जो यहाँ आपके मीनिंग दे रखे हैं वही आता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका देखो, नेक्स्ट क्या है, Actuate, A C T U act और you eight, है ना, एक्चुएट। नेक्स्ट आया, इसका मतलब क्या है? मूव। मूव का मतलब देखो जरा, मूव का मतलब भी अलग आ रहा है यहाँ पे निकल के, क्या है?
एक्यूरेट तो वार्निंग
उकसाना। एक्यूरेट नहीं है बेटा, एक्चुएट, एक्यूरेट नहीं है ये, ठीक है ना।
एक्यूरेट
यहाँ पे क्या है आपका? मूव, यानी कि यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ इसका मतलब क्या है? उकसाना, भड़काना, ठीक है ना।
नुकसान हाँ।
नेक्स्ट एडेप्ट, एडेप्ट का मतलब अनुकूल करना, एडजस्ट करना अपने आप को, ठीक है ना।
एडजस्ट
इस शब्द को तो बहुत यूज करते हैं हम।
हाँ
इसका मतलब क्या आया? एडजस्ट करना, यानी कि अनुकूल बनना। नेक्स्ट क्या आया? एडुकेट, इसका मतलब क्या है? सफिशिएंट और एनफ, यानी कि पर्याप्त,
हाँ जी।
ठीक। आ जाओ आगे, एडहेयर मतलब कॉम्प्ले, ठीक है ना। कॉम्प्ले का मतलब पालन करना, ठीक है ना। नेक्स्ट आ जाओ, अरे ये तो कुछ उल्टा ही हो गया, एडजस्ट एडेप्ट सेम सा आ गया ना। चलो नेक्स्ट आया आपका क्या? एडजस्टमेंट। एडजस्टमेंट का मतलब क्या है?
बैलेंसिंग
बैलेंसिंग। बैलेंसिंग का मतलब समाज, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ, एडमोनी, M O N I आ रहा है तो एडमोनिशन, ठीक है, एडमोनिशन। नेक्स्ट आ जाओ, वार्निंग यानी कि चेतावनी।
वार्निंग
आगे
एडल्यूशन
एडल्यूशन, एडल्यूशन फिर से वही चीज़ आ गई आपकी, मतलब क्या है इसका? फैक्ट्री, और फिर उसका मतलब क्या है? चापलूसी, ठीक है ना। अच्छा, चापलूसी शब्द अभी तक ऐसे शब्द हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसे चापलूसी आया, बहुत सारे वर्ड ऐसे हैं जिनको हम अपनी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ठीक है ना।
ज़्यादातर वर्ड यूज एडजस्ट एक्टिव
एडजस्ट है, एक्टिव है, तो कुछ ऐसे हिंदी के भी ऐसे शब्द हैं जैसे चापलूसी हुआ, तो उनके मीनिंग आप डेली डेली इस्तेमाल करना शुरू कर दीजिएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद आपको ये आसानी से याद होने लग जाएंगे। तो आज हमने जो टोटल वोकैब करी है वो करी है कितनी? 39, यानी कि अप्रॉक्सीमेट बोल सकते हैं हम 40, है ना।
थ्री नाइन
तो इसके बाद आगे की जो वोकैब है हम और करेंगे इसमें, ठीक। वोकैब हमारी पूरी कंप्लीट इस तरीके से, यानी कि कल भी अप्रॉक्सीमेटली 40-50 के आसपास हम लोग करेंगे, तो आपका आराम से यहाँ पे वोकैब वाला सेक्शन आराम से कवर अप हो जाएगा, ठीक है। वोकैब बहुत अच्छे से करनी है, कोई जल्दबाजी नहीं है, धीरे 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 करके करना है ना। वो कौन सा टॉनी कक्कर, धीरे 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 ऐसे कर गाना गाया ना, तो वो इसीलिए गाया कि भाई वोकैब आराम से पढ़ो धीरे धीरे करके, ठीक है। तो ये चीज़ हमारी यहाँ पे क्लियर अप हो गई। लास्ट में हमारा सेशन चल ही रहे हैं ग्रामर के, तो आपको इसके पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। ग्रुप ग्रुप ज्वाइन करना चाहो तो कर लेना, टेलीग्राम ग्रुप पे हम लोग डलवा देते हैं इसको, तो आपका काम बढ़िया हो जाएगा इसमें, ठीक है। तो अगले सेशन में जो हम बात करेंगे इसी में आगे कंटिन्यू करेंगे, अभी तक की जितनी वोकैब हो गई है उसके आगे हम लोग यहाँ पे करेंगे। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट सेशन में फिर से हमारा वही ग्रामर वाला पार्ट हमारा स्टार्ट हो जाएगा, तो वो चीज़ें हमें लेकर आनी है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, अच्छे से पढ़ेंगे बेहतरीन तरीके से, और थैंक यू।